नमस्कार, Agle Hafte Ki Taiyari में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष मिनुगिरी और अगले आधे घंटे में बताऊंगा कि भारतीय बाजारों में इस हफ्ते क्या हुआ, क्योंकि इस हफ्ते हमने भारतीय बाजारों में काफ़ी कुछ होते हुए दिखा देखा और अगले हफ्ते जो है कई सारे बड़े Triggers होंगे जिस पे बाजार की नज़र होगी। तो इन तमाम मुद्दों पे अगले आधे घंटे में मैं चर्चा करूंगा और आपको बताने की कोशिश करूंगा, समझाने की कोशिश करूंगा कि अब आपकी तैयारी क्या होनी चाहिए। इस हफ्ते कुछ स्टॉक्स ऐसे थे जहां काफ़ी गिरावट देखने को मिली, तो कई ऐसे शेयर थे जहां इस हफ्ते हमने एक अच्छी मजबूती देखी है। तो इन शेयरों पे अब आपकी क्या रणनीति होनी चाहिए, इन तमाम मुद्दों पे इस अगले आधे घंटे में चर्चा करूंगा। लेकिन सबसे पहले बाजार की बात करें तो इस हफ्ते हमने देखा कि निफ्टी और बैंक निफ्टी का प्रदर्शन थोड़ा खराब देखने को मिला, लेकिन कहते हैं ना, अंत भला तो सब भला। आज के सत्र में ऐसा हुआ कि फाइनली जो है हफ्ते के आखिरी कारोबारी सत्र में बाजार ने रिकवरी दिखाई, मजबूती के साथ बंद होने में कामयाब हुआ। निफ्टी में हमने देखा करीब 135 अंकों की मजबूती देखने को मिली, 19,500 के ऊपर बंद होने में कामयाब हुआ। वहीं बैंक निफ्टी देखी कोशिश तो कर रहा था 45,000 को पार करने की, नहीं कर पाया, लेकिन दिन के ऊपरी स्तर के आसपास ही बंद हुआ है। मिड कैप इंडेक्स लेकिन इस पूरे हफ्ते में करीब सात परसेंट कह सकते हैं कि जीरो पॉइंट सेवन फाइव परसेंट की मजबूती वहाँ देखने को मिली। निफ्टी बैंक निफ्टी भले अच्छा परफॉर्म नहीं करे, लेकिन बैंक निफ्टी निफ्टी ने हमने देखा कि मिड कैप इंडेक्स ने अच्छा परफॉर्म किया। इस हफ्ते IT एक ऐसा इंडेक्स था जो जिसमें सबसे ज़्यादा तेजी देखने को मिली, तीन परसेंट से ज़्यादा की मजबूती IT index में देखने को मिली इस हफ्ते के लिए। इसके अलावा फार्मा इंडेक्स देखिए, जो दूसरा ऐसा इंडेक्स था जिसमें इस हफ्ते हमने मजबूती देखी और आपने देखा इस हफ्ते कई सारे फार्मा स्टॉक्स थे जहां लगातार तेजी का रुझान देखने को मिला, चाहे वो सिप्ला हो, डॉक्टर रेड्डी जैसे स्टॉक्स हो, जहां पे इस हफ्ते में थोड़ी मजबूती देखने को मिली। लेकिन बाकी जो इंडेक्स थे वहां दबाव देखने को मिला और इस हफ्ते जो सबसे ज़्यादा जिस इंडेक्स में हमने दबाव बनते हुए देखा वो रियल्टी इंडेक्स था। रियल्टी इंडेक्स में इस हफ्ते हमने करीब साढ़े चार परसेंट की गिरावट देखी। डीएलएफ जैसे स्टॉक्स में काफ़ी तेज़ दबाव देखने को मिला। इसके अलावा शोभा लिमिटेड में दबाव देखने को मिला, इसके अलावा कई सारे स्टॉक्स थे। इसके अलावा लोढ़ा में हमने देखा इस हफ्ते दबाव देखने को मिला। पीएसयू बैंकों में भी इस हफ्ते हमने दबाव देखा, क्योंकि उसके पहले हमने देखा था कि पीएसयू बैंकों में बीते कह सकते हैं डेढ़ दो हफ्तों में, डेढ़ दो महीनों में एक बड़ी रैली देखने को मिली थी, जो इस हफ्ते ही रैली खत्म होती हुई दिखी। ऑटो इंडेक्स यहाँ भी दबाव देखने को मिला, एक रफ्तार कह सकते हैं कि जो ऑटो की जो थी वो कहीं ना कहीं बैक गियर में इस हफ्ते आती हुई दिखी। तो कम बेश कह सकते हैं कि मिला जुला रुझान देखने था। लेकिन कुछ स्टॉक्स देखिए जो इस इस हफ्ते के बाजार में, जब बाजार में हमने देखा कि एक तेज मुनाफा वसूली देखने को मिली। इस हफ्ते निफ्टी का रेंज देखिए कितने बड़े रेंज में ट्रेंड किया, उन्नीस हज़ार सात सौ पंचानवे यानी उन्नीस हज़ार आठ सौ से लेके उन्नीस हज़ार दो सौ छियानवे यानी कि उन्नीस हज़ार तीन सौ, करीब पाँच सौ के रेंज में हमने देखा कि निफ्टी ने इस हफ्ते कारोबार किया। और बैंक निफ्टी देखिए वो पैंतालीस हज़ार सात सौ से बिरासी इस हफ्ते का ऊपरी स्तर था, निचला स्तर चौवालीस हज़ार दो सौ उनासी था। यहाँ भी करीब सात आठ सौ अंकों का हमने देखा कि एक बड़ा सा जो है गैप बनता हुआ दिखा और वहां पे हमने देखा कि इस बड़े रेंज में कारोबार इस हफ्ते बैंक निफ्टी ने भी किया। तो कमेंट्स कर सकते हैं कि दायरा बहुत बड़ा इस हफ्ते देखने को मिला। लेकिन कुछ स्टॉक्स देखिए जिसने इस हफ्ते कमाल किया, खासतौर पे टेक महिंद्रा देखिए निफ्टी का टॉप गेनर बनता हुआ देखिए, करीब सात साढ़े सात परसेंट की मजबूती इस हफ्ते टेक महिंद्रा में देखने को मिली। इसके अलावा आप देखिए एच सी एल टेक, दूसरा IT stock, जैसा कि मैंने कहा इस हफ्ते IT index में सबसे ज़्यादा मजबूती देखने को मिली थी। एनटीपीसी यहाँ करीब तीन साढ़े तीन परसेंट चार परसेंट की मजबूती देखने को मिली। दबाव कहाँ देखने को मिला? ऑटो जिसकी मैं बात कर रहा था इंडेक्स की, हीरो मोटोकॉर्प सबसे ज़्यादा दबाव यहीं बनता हुआ दिखा, करीब सात परसेंट की गिरावट देखने को मिली। कुछ नेगेटिव खबरें आई, उसका असर सीधे तौर पर शेयर पर बनता हुआ दिखा। इसके अलावा अपोलो हॉस्पिटल में हमें दबाव बनते हुए दिखा। एसबीआई में आज खासतौर पर नतीजों के बाद ज़्यादा दबाव बनता हुआ दिखा, करीब सात परसेंट के गिरावट के साथ बंद हुआ। बजाज फिनसर्व में भी इस हफ्ते हमने दबाव बनते हुए देखा। अब कुछ मिड कैप स्टॉक्स देखिए खासतौर पर जहां पर इस हफ्ते में अच्छी मजबूती देखने को मिली। इसका वीकली चार्ट आप देखेंगे तो शानदार रैली, आईआरएफसी करीब तीस परसेंट की मजबूती इस हफ्ते हमने इस शेयर में बनती हुई, जैसा मिड कैप मैंने बताया ये एक ऐसा इंडेक्स था जो इस हफ्ते मजबूती दिखा था। इसके अलावा आईआरएफसी देखिए करीब अट्ठाईस उनतीस परसेंट की मजबूती देखने को मिली। इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस यहाँ एक अच्छी रैली देखने को मिली। इसके अलावा हिंद कॉपर, केएसबी पंप जैसे स्टॉक्स थे जहां मजबूती देखने को मिली। नतीजों के बाद इस हफ्ते देखिए केएसपी पंप में एक बड़ा उछाल देखने को मिला था। इसके अलावा आप देखिए इस हफ्ते वेल्सपन एंटरप्राइजेज, लॉरेस लैब जैसे स्टॉक्स थे जहां के इस हफ्ते अच्छी मजबूती देखने को मिली। डिक्सन टेक एक ऐसे IT stocks में था जिसमें कि इस हफ्ते हमने करीब चौदह परसेंट की मजबूती बनते हुए दिखी। जैसा कि मैंने बोला कि इस हफ्ते रियल्टी स्टॉक्स में दबाव था। गोदरेज प्रॉपर्टीज को देखिए वहां करीब साढ़े बारह परसेंट की गिरावट देखने को मिली। इसके अलावा मैक्स हेल्थ केयर एक फार्मा स्टॉक्स, वहां भी हमने देखा कि इस हफ्ते दबाव देखने को मिला। तो ये पूरे हफ्ते का लेखा जोखा है। अब चूंकि नतीजों का सीजन थोड़ा कम हो चुका है, अब नतीजे थोड़े कम आने वाले अगले हफ्ते। हालांकि आपको मैं बताऊंगा आगे कि कौन-कौन से नतीजे आने वाले, लेकिन अगले हफ्ते के लिए अगर, अगर बात करें सबसे बड़ा जो घरेलू ट्रिगर होने वाला है वो होने वाला है पॉलिसी, यानी कि क्रेडिट पॉलिसी दस अगस्त को आएगी। तो अगला हफ्ता क्या हो सकता है, निफ्टी का क्या रेंज हो सकता है, बैंक निफ्टी का क्या रेंज हो सकता है, रेंज हो सकता है, ये बताने के लिए और समझाने के लिए हमारे साथ दो जानकार जुड़ चुके हैं। अक्षय भागवत जुड़े हैं और आदित्य अरोड़ा जुड़े हैं। आप दोनों का शुक्रिया बेटना को समय देने के लिए और अगले हफ्ते की तैयारी कराने के लिए हमारे दर्शकों को। आदित्य, शुरुआत आपके साथ करेंगे। अगले हफ्ते के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी का क्या देखते हैं, क्या उन्नीस हज़ार पाँच सौ होल्ड करेगा वापस से मंडे से, या आपको लगता है कि नहीं एक बार और थोड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है, उन्नीस हज़ार तीन सौ को जो हमने बेस बनाया वो बेस भी टूटेगा? आदित्य, म्यूट आप कर रखा है आपने, अनम्यूट करेंगे तभी देश के तमाम लोग आपको सुन पाएंगे और जान पाएंगे।
Manish ji, good afternoon. Thank you for having me on the show.
देखिए, बुल मार्केट है और बुल मार्केट में शार्प करेक्शंस आते रहते हैं, जो वीक हैंड्स है उसको निकालने की पूरी तैयारी रहती है। पर देखिए, जो बने रहेंगे उनको अच्छा रिवॉर्ड मिलेगा और जिस हिसाब की ऑप्शन एक्टिविटी आपको देखने को मिली है उससे लगता है कि जो बेस बनाया है बाजार ने करीब करीब 19,300 200 का, वो एक शॉर्ट टर्म अच्छा सपोर्ट है बाजार के लिए। और 19,500 पे भी काफी कॉल राइटर्स थे, तो वो भी एक हर्डल बाजार ने क्रॉस कर दिया है। और लीडरशिप आपको देखने को मिल रही है, IT sector से देखने को मिल रही है, बैंकिंग से देखने को मिल रही है, तो बाजार का टेक्सचर बड़ा है, अच्छा है। और देखिए, इसमें बाजार में सेक्टर रोटेशन होता रहेगा, कभी रिलायंस की साइड से लीड मिलेगी, कभी IT की साइड से लीड मिलेगी, बट स्टॉक स्पेसिफिक रैली चलती रहेगी। इस बाजार में डर के भागना नहीं चाहिए, बट अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए कौन से सेक्टर्स चल रहे हैं। जैसे इंडिया बुल हाउसिंग इस बार चला, केमिकल सेक्टर इस हफ्ते चला, आगे भी आने वाले हफ्ते में केमिकल्स अच्छा लगता है, रियलिटी अच्छा चला, तो दिख रहा है कि तेजी का माहौल बना हुआ है और बिल्कुल बाय करने की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए।
तेजी का माहौल बना हुआ है और अगले हफ्ते के लिए जो है कई सारे स्टॉक्स होंगे जिस पर नजर रखनी चाहिए। और आदित्य से यही हम समझने की कोशिश करेंगे, अगर उनको केमिकल पसंद आ रहा है सेक्टर बतौर सेक्टर, तो कौन से शेयर होंगे जिसपे कि आपको नज़र बना कर रखनी चाहिए। आपको क्या लग रहा है यहाँ से अक्षय, निफ्टी, बैंक निफ्टी और बाजार को लेकर क्या नजरिया अगले हफ्ते के लिए, क्योंकि पॉलिसी एक बड़ा ट्रिगर होगा अगले हफ्ते के लिए।
नमस्कार मनीष जी और दर्शकों को नमस्कार। तो अगले हफ्ते जैसे आपने कहा कि बिल्कुल बैंक निफ्टी में पूरा एक्शन रहेगा, क्योंकि वहां पे एक बहुत बड़ा इवेंट है जो देखा जाता है बैंक पॉलिसी। तो इसके चलते हमको देखना है कि बैंक निफ्टी 45,000 के स्तर पे कैसा रिएक्ट करता है, क्योंकि अगर आज के ट्रेडिंग सेशन में अगर आप देखें तो बार-बार वहां रेजिस्ट कर, कर जा रहा था बैंक निफ्टी। स्टेट बैंक का रिजल्ट आया, थोड़ा सा डैम्पनर रहा, वहां पे सेलिंग दिखा, पर आप एंड में देखिए बैंक निफ्टी वापस रिकवर कर गया बाय the days close. तो अगले हफ्ते अगर 45,000 पार कर जाता है तो थोड़ा एक momentum pickup prior to policy हमें देखने को मिलेगा। तो 45,000 पार करते ही आप एक बाय ट्रिगर आप बना सकते हैं ट्रेडिंग के, ट्रेडिंग के लिए, जहां पे आपको 45,400 से 500 के स्तर इमीडिएटली आपको ऊपर में देखने को मिल सकते हैं। अगर बैंक निफ्टी और निफ्टी दोनों में हम कंपैरिजन करें तो बैंक निफ्टी का सेटअप बढ़िया है, क्योंकि वहां पे ज्यादा एक्शन, ओपन इंटरेस्ट और पूरा ट्रेडिंग का जो वॉल्यूम्स है वहां पे बिल्डअप हो रहा है। तो आप बाय करें तो बैंक निफ्टी और ध्यान रखें, 45,000 पार करने दीजिए, तभी आप अपना बाय पोजीशंस बनाएं। अगर नेक्स्ट वीक सपोर्ट होल्ड करेगा कि नहीं, ये हमारा क्वेश्चन है, तो जरूर हमारा मानना है कि बैंक निफ्टी एक अटेम्प्ट जरूर करेगा 45,000 ब्रेक करने का, और आपको शायद पॉलिसी के पहले एक हल्की सी तेजी देखने को मिल सकती है।
तो सीधे तौर पर पॉलिसी से पहले थोड़ी सी मजबूती देखने को मिल सकती है। अब फटाफट कुछ शेयरों के बारे में चर्चा करते हैं, खासतौर पर जिसमें इस हफ्ते हमने देखा कि एक अच्छी रैली देखने को मिली है, क्या यहाँ से और तेजी बनती हुई देखते, देखने को मिल सकती है। एक शेयर देखिए, जैसा कि IT हमने देखा कि शानदार परफॉर्म किया इस हफ्ते, क्या राय होगी आदित्य डिक्सन टेक को देखिए, इस हफ्ते हमने करीब चौदह परसेंट की मजबूती यहाँ बनते हुए देखी है। आपको क्या, क्या आपको लगता है कि वापस ये मजबूती जो इसने पकड़ी है इस हफ्ते, अगले हफ्ते भी जारी रहेगी?
देखिए, डिक्सन टेक में बहुत अच्छा एक्सटेंशन हो गया है एक्चुअली, और ऊपर से काफी सेलिंग प्रेशर भी बन रहा है, तो शॉर्ट टर्म में डिक्सन में आपको थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिल सकता है 2 से 5%। और अगर थोड़ा नजरिया बड़ा है, अगर आपका एक महीने दो महीने का नजरिया है, तो रैली वापस कंटिन्यू हो सकती है towards level like 5000, 5300। Short term में थोड़ा करेक्शन रह सकता है।
तो सीधे तौर पे ये राय आते हुए एक शेयर और देखिए, इस हफ्ते हमने देखा कि अच्छी मजबूती देखने को मिली केएसबी पंप में। नतीजों के बाद हमने देखा करीब 17-18% की मजबूती देखने को मिली। खासतौर पे अक्षय, क्या आपको लगता है कि शेयर में जो वापस से तेजी की शुरुआत हुई है ये भरोसेमंद है और इस शेयर पे दाव लगाना चाहिए यहाँ से?
तो केएसबी पंप में अगर देखा जाए तो इस हफ्ते अच्छा खासा मूव देखने को मिला है, मोमेंटम है स्टॉक में, तो थोड़ा मोमेंटम कंटिन्यू होगा। तो अगर आपका ऑलरेडी बाय पोजीशन है तो आप मोमेंटम राइड करें और दो से तीन टके का और मूव अगले हफ्ते में देखने को मिल सकता है। हालांकि फ्रेश तेजी करना है तो थोड़ा हम एडवाइस करेंगे कि आप वेट एंड वॉच कीजिए, क्योंकि यहाँ पे एक मीडियम टर्म के स्तर से न्यू एडिशंस करना सही नहीं रहेगा। अगर आपके पास है तो उसे मोमेंटम राइड कीजिए, वेट एंड वॉच फॉर थोड़ा डिप के लिए फॉर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, ये हमारी सलाह रहेगी।
तो फिलहाल जी, तो फिलहाल के लिए इस शेयर में इस सब नई अगले हफ्ते के लिए नई खरीदारी नहीं करने की सलाह आपके पास है तो आप इसको एक स्टॉप लॉस लगा के शेयर को होल्ड करके चल सकते हैं। तो हमने शो की शुरुआत में बताया था अगले हफ्ते के लिए कई बड़े Triggers हैं जिसमें कि एक पॉलिसी है और कौन से बड़े Triggers हैं अगले हफ्ते के लिए। और चूंकि आप कह सकते हैं कि लास्ट लेग के तिमाही नतीजे आने वाले हैं और कुछ दिग्गज कंपनियों के नतीजे अगले हफ्ते भी आने वाले हैं, ये तमाम बड़े इवेंट्स बताने के लिए हमारे साथ मेरी सहयोगी वामाक्षी जुड़ चुकी हैं। वामाक्षी, अगले हफ्ते के लिए और कौन से बड़े Triggers हैं?
जी बिल्कुल, अगले हफ्ते का सबसे इंपॉर्टेंट क्यूब रहेगा आरबीआई की एमपीसी बैठक का रेट डिसीजन। इसके अलावा अगर हम देखें अर्निंग सीजन तो अंडरवे है ही और उसी के चलते निफ्टी कंपनीज में से काफ़ी सारे कंपनीज अपने नंबर्स पेश करने वाले हैं। हिंडाल्को, कोल इंडिया और अडानी पोर्ट्स के नंबर्स एक्सपेक्टेड है अगस्त आठ को। ग्रासिम इंडस्ट्रीज, हीरो मोटोकॉर्प के नंबर्स आएंगे अगस्त दस को और अपोलो हॉस्पिटल्स और ओएनजीसी भी अपने नंबर्स के बल पर फोकस में रहेंगे अगस्त ग्यारह को। आईपीओ मार्केट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी काफ़ी एक्शन नजर आ रहा है। अगस्त सात को आखिरी दिन है एचडीएफसी फाइनेंस के आईपीओ को सब्सक्राइब करने का। यथार्थ हॉस्पिटल्स भी ये दिन पे लिस्ट होने जाएगा दोनों एक्सचेंजेस पर। इसके अलावा अगर हम देखें तो अगस्त एट को आखिरी दिन है कॉन्कॉर्ड बायोटेक के आईपीओ को सब्सक्राइब करने का। अगले हफ्ते एक नया आईपीओ भी खुलने जा रहा है सब्सक्रिप्शन के लिए और ये आईपीओ है टीवीएस सप्लाई चेन सॉल्यूशंस का, जो अगस्त दस को खुलकर अगस्त चौदह को बंद होने जा रहा है। एजीएम के लिहाज से भी कुछ काउंटर्स फोकस में रहेंगे, का मैनेजमेंट की तरफ से क्या कमेंट्री आती है इस पर भी हमारी नज़र ज़रूर बनी रहेगी। तो ओवरऑल एजीएम के चलते हमारी नज़र होगी Tata Motors, L and T, Hero MotoCorp, Tata Steel, खास करके एचडीएफसी बैंक, अल्ट्राटेक और बायोकॉन। इसके अलावा अगर हम देखें इकोनॉमिक क्यूज़ भी काफ़ी सारे आएंगे अगले हफ्ते। अगस्त दस को हमारी नज़र होगी यूएस से आने वाली सीपीआई और इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स पर। अगस्त ग्यारह को हमारी नज़र होगी भारत से आने वाली इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन डेटा, यूएस से आने वाले पीपीआई।
यूके से आने वाले इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन डेटा और यूके का के जीडीपी डेटा पर। इसके अलावा कॉर्पोरेट फ्रंट पर भी अगर हम देखें तो काफ़ी एक्शन एक्सपेक्टेड है। अगस्त सात को हम ईज माई ट्रिप पर फोकस करेंगे क्योंकि कंपनी कंसिडर करने वाली है इशुएंस ऑफ इक्विटी शेयर्स और यहाँ पर वो प्रपोज प्रेफरेंशियल इशू भी कंसिडर करने वाले हैं। अगस्त आठ को मारुति सुजुकी को पर भी को, को भी अपने रेडार पर रखिएगा क्योंकि कंपनी कंसिडर करने वाली है कैसे वो एक्विजिशन करने वाली है 100% stake Suzuki motor Gujarat private limited में, कैसा कंसिडरेशन कंपनी पे करेगी उस पर चर्चा होगी। और आखिर में फोकस करिएगा उनो मिंडा पर। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कंपनी की बोर्ड की बैठक होने जा रही है फंड रेजिंग को लेकर एनसीडीज के द्वारा। तो लार्जली ये थे सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स जो आपके रेडार पर होने चाहिए अगले हफ्ते के ट्रेडिंग सेशन के लिए।
तो ये कई सारे Triggers हैं जिस पर नजर रखनी चाहिए। जिस शेयर की मैं बात कर रहा हूं आदित्य, अब हिंडाल्को की मैं बात कर रहा हूं। देखिए, हमने देखा कि मेटल स्टॉक्स में जो है थोड़ी सी चाइना के ट्रिगर की वजह से तेजी देखने को मिली थी। हालांकि ये शेयर देखिए एक अच्छी तेजी तो दिखाया है, लेकिन इस पूरे हफ्ते में इस शेयर में काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव का रुझान देखने को मिला। हिंडाल्को को लेकर क्या आपको नजरिया है? आपको लगता है कि इस लेवल से वापस से थोड़ी मजबूती दिखा सकता है या ये 450 से लेकर 475 का जोन है, इसी के बीच अगले हफ्ते घूमता रहेगा?
देखिए, मेटल काउंटर्स का नेचर ही बहुत वॉलेटाइल रहता है। हमने भी काफी उतार चढ़ाव देखे इस हफ्ते में और तो एक्चुअली ये लेवल बड़ा अच्छा है, यहाँ से बिल्कुल बाय किया जा सकता है। अभी 457 चल रहा है, यहाँ से बाय करें और स्टॉप लॉस रखे 430 का और टारगेट रहेगा 490 से 520 का।
ये रहा तो ये सीधे तौर पर हिंडाल्को में। एफडीसी को देखिए अक्षय, हमने देखा था कि बायबैक की खबर से लगातार जो है इस शेयर में एक अच्छी मजबूती देखने को मिली थी और अगले हफ्ते जो है बायबैक को लेकर विचार होना है। क्या रहा होगी आज भी देखिए अच्छी मजबूती, कल भी जब बाजार में गिरावट थी एफडीसी में खरीदारी देखने को, इस पूरे हफ्ते जो है कंपनी नौ साढ़े नौ परसेंट की मजबूती के साथ कारोबार करते हुए दिख रहा है। आपको लगता है कि ये जो तेजी की शुरुआत हुई है शेयर में, खासतौर पर बीते कुछ सत्रों में, ये और आगे की तरफ बढ़ता हुआ दिखेगा?
जैसे आपने कहा कि ये बायबैक के चलते ये सेंटिमेंट्स के पीछे ये स्टॉक चला है, तो शायद इसके चक्कर में स्टॉक में मोमेंटम पकड़ा है। पर अगर आप जुलाई 22 का हाई देखेंगे तो 390 का स्तर एक बहुत ही अहम रेजिस्टेंस है एफडीसी के लिए। तो शायद 377 का क्लोज है और आपको 10 से 15 रुपए ऊपर में देखने को मिले ये मोमेंटम में 390 या मैक्स 400, वहां पे आपको एक बार मुनाफा वसूली कर लेनी चाहिए क्योंकि वहां पे एक बहुत ही अहम रेजिस्टेंस स्तर है। तो अगर बाय करना है तो 15 रुपए का अपसाइड के लिए आप बाय कीजिए, अगर होल्ड कर रहे हो तो आप 390 और 400 के स्तर में मुनाफा वसूली करने की सलाह रहेगी।
के आसपास ऐसा लेवल होगा जहां पे आप एफडीसी में चाहें तो मुनाफा वसूली कर सकते हैं। अभी के लिए शेयर को होल्ड करने की सलाह होगी, मजबूती शेयर में और देखने को मिल सकते हैं। इस हफ्ते एक शेयर और देखिए जहां पे हमने देखा कि अच्छी मजबूती देखने को मिली, खासतौर पे लॉरेस लैब लगातार खरीदारी का रुझान देखने को मिला इस हफ्ते में, और कह सकते हैं कि इस हफ्ते का एक आउट परफॉर्मेंस शेयर था, चौदह साढ़े चौदह परसेंट की मजबूती देखने को मिली इस लॉरेस लैब में। लॉरेस लैब को क्या लेके क्या राय होगी आदित्य, और इसके अलावा कोई फार्मा में शेयर आपको नजर आता है जिसमें कि अगले हफ्ते आपको लगता है कि यह बतौर डार्क हॉर्स हॉर्स हो सकता है, उसमें एक अच्छी मजबूती देखने को मिल सकती है?
देखिए, लॉरस लैब में काफी अच्छा रिवर्सल आया, बट शॉर्ट टर्म में थोड़ा रनअप हो गया है। तो लॉरस लैब में आपको रेजिस्टेंस मिल सकता है 405 के आसपास, वो थोड़ा सा 405 से लेके 410 का थोड़ा सा रेजिस्टेंस जोन है। अगर वो निकल जाता है फिर इसमें अपसाइड वापस खुल जाएगा आपका 450 की तरफ। तो ये इसके शॉर्ट टर्म लेवल्स है। दूसरा, अ, मैं फार्मा सेक्टर में सारे स्टॉक मैंने आज स्कैन नहीं किए हैं, पर अ, सिप्ला का चार्ट मुझे थोड़ा सा पसंद आ रहा है, पर अ, मैं वेट एंड वॉच करना चाहूंगा। अभी लॉरस लैब पे ही थोड़ा मॉडरेटली बुलिश की राय रहेगी।
आते हुए सीधे तौर पे कि यहाँ पे और मजबूती देखने को मिल सकती है। एक सेक्टर और देखिए अक्षय, इस हफ्ते हमने बहुत पिटाई होते हुए देखी और ये शेयर अगर कह सकते हैं इस सेक्टर ने बीते एक डेढ़ महीने में शानदार रिटर्न दिया। रियल्टी इंडेक्स, यहाँ जिस जिन शेयर को देखें इस रियल्टी इंडेक्स के तमाम शेयर में दबाव देखने को मिला, चाहे गोदरेज प्रॉपर्टीज हो करीब बारह परसेंट का दबाव हमने देखा, शोभा लिमिटेड हो वहाँ दबाव देखने को मिला, डीएलएफ देखो देखिए वहाँ दबाव देखने को मिला। अलग अलग खबरें थी और सबका असर जो है पूरे इंडेक्स पे बनता हुआ दिखा। इस पूरे सेक्टर में आप अगले हफ्ते के लिए अगर कोई एक शेयर जिस पे आपको नजर रखनी चाहिए, किस पे नजर रखेंगे?
तो रियलिटी सेक्टर का अगर मैं सिर्फ एज ए चार्ट देखूं तो ये एक बहुत ही अहम टॉप पे है जो करीबन नवंबर 22 में देखने को मिला था 550 560 के स्तर पे। वहां से वो इंडेक्स में थोड़ी सी मुनाफा वसूली देखने को मिली है और अगर एक थोड़ा मीडियम टर्म के व्यू लिया जाए तो ये सेक्टर में आगे जाके थोड़ा और दबाव बन सकता है। तो आने वाले हफ्ते की अगर सिर्फ बात रखें, सिर्फ आने वाले हफ्ते के लिए, तो थोड़ा सा एक माइनर उछाल मिलेगा, पर वो एक ट्रेडिंग बाउंस रहेगा। तो ये बाउंस में सिर्फ आप एक 2 से 3 दिन के हिसाब से पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर मोमेंटम वाली बात है तो वहां देखें तो ओबेरॉय रियलिटी में थोड़ी सी मोमेंटम है, तो वहां वो, वो शेयर हमें पसंद है जहां पे आप थोड़ा मोमेंटम है तो वो तेजी पकड़ने की के लिए आप 1.5 से 2 टका का मोमेंटम कैप्चर कर सकते हो। बाकी पूरा सेक्टर अगर ऐसा देखा जाए तो हमारा मानना है कि थोड़ा साइड साइडवेज रहे, इसमें आप निवेश फिलहाल ना करें, ये सेक्टर को स्टेबलाइज होने देते हैं और बाद में रिविजिट करते हैं। तो फिलहाल वेट एंड वॉच वाली हमारी राय रहेगी रियलिटी सेक्टर के लिए।
सेक्टर में फिलहाल के लिए अभी जो है कोई एग्रेसिव बाइंग नहीं, नहीं करे, जो गिरावट की शुरुआत हुई है थोड़ा इंतजार करें। अब एक स्टॉक और देखिए, इस हफ्ते जहां हमने इसमें काफ़ी दबाव देखने को मिला, करीब छः सात से सात परसेंट के दबाव देखने को मिला। एसबीआई 620 के जोन से ये गिरना शुरू हुआ और आज नतीजों के बाद काफ़ी तेज़ गिरावट देखने को मिली। करीब चार सत्र से लगातार शेयर में दबाव देखने को मिला, सात परसेंट पूरे इस हफ्ते में ये शेयर टूटा है। आज नतीजे आए, नतीजे के बाद शेयर में एक बार भी पुल बैक या रिकवरी देखने को नहीं मिली और कह सकते हैं कि जिस दिन के निचले स्तर के आसपास ये शेयर बंद हुआ है। आखिर एसबीआई में ऐसा क्या हुआ नतीजों के बाद, बताने के लिए मेरे साथ हर्ष जुड़ चुके हैं। हर्ष, नतीजे में ऐसी क्या निराशा हाथ लगी जिसकी वजह से एसबीआई का शेयर दिग्गज पीएसयू बैंक इतना टूटा?
जी हाँ, तो एसबीआई का एनआईआई नंबर आया 38,905 करोड़ पे, 25% ग्रोथ जब ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखे, सिक्वेंशियली स्लाइट ड्रॉप आया है, इवन सिक्वेंशियली मार्जिन में भी कॉन्ट्रैक्शन आया है, तो some amount of margin pressure clearly visible है ये नंबर से। जब ओवरऑल ऑपरेटिंग प्रॉफिट को देखें, उसमें एक उसमें एक सॉलिड 98% जंप आया है क्योंकि बेस लोअर था। Q one F Y twenty three में एसबीआई ने ट्रेजरी लॉसेस बुक किए थे, तो वो ऑफसेट करते हुए इनफैक्ट ये क्वार्टर में ट्रेजरी गेन्स है, तो वो करेक्ट बेस नहीं है, पर इवन सिक्वेंशियली एक ग्रोथ आया है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में क्योंकि ओपेक्स काफ़ी कंटेन्ड रहा है, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में एक अच्छा ग्रोथ दिखा है, ओपेक्स कंटेन। दूसरी तीसरी बात, प्रोविजंस नंबर 2500 करोड़ पे आया है जो कि एक्सपेक्टेड था 3500 करोड़ पे, तो 30% लोअर एक्सपेक्टेशन से आया है, जिसके वजह से ये दो वजह से, एक ओपेक्स लोअर और एक प्रोविजनिंग लोअर, इसके वजह से एक प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पे बीट आया है। 16,884 करोड़ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 178% से ग्रो हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अगेन बेस क्लियर नहीं क्योंकि ट्रेजरी लॉस था Q one F Y twenty three में, पर नॉनदलेस सॉलिड R O A number 1.22% पे uh, और ओवरऑल एक।
स्लिपेज जिस तरह से बढ़ता हुआ दिखा उसकी वजह से जो है एक दबाव बनता हुआ दिखा और आज देखिए दिन के निचले स्तर के आसपास ही एसबीआई का शेयर जो है हफ्ते के आखिरी दिन बंद हुआ है। आदित्य, अगले हफ्ते के लिए क्या आपको इसका सपोर्ट बता सकते हैं कि आप 550, 560 के आसपास ये सपोर्ट लेगा या आपको लगता है कि थोड़ी गिरावट अगले हफ्ते और देखने को मिल सकती है? कई लोगों के पोर्टफोलियो में शेयर है।
बिल्कुल बिल्कुल, एक ब्लू चिप स्टॉक है एसबीआई और बहुत लोग के पोर्टफोलियो में होता है और है। तो देखिए एसबीआई में एक सपोर्ट बन रहा है, वो बन रहा है 565 का, दूसरा सपोर्ट बन रहा है 555 का, 550 का। तो एक बार देखते हैं यहाँ इस लेवल पे स्टेबलाइज होता है कि नहीं और फिर स्टॉक में क्या ट्रेंड बनते हैं। ये हम एक बार प्री अज्यूम कर रहे हैं कि ये सपोर्ट लेवल्स हैं, तो हमको देखना है कि नेक्स्ट वीक में यहाँ पे सपोर्ट बनता है कि नहीं।
तो 565, 555, 550, मतलब कम से ये मान के चलिए कि 550 के आसपास का सपोर्ट है। वो देखना है कि अगले हफ्ते ये शेयर इस सपोर्ट को होल्ड करता है कि नहीं। अगले हफ्ते लगातार आप et now Swadesh देखते रहिए, आपको इस शेयर के बारे में और विस्तार से और कहाँ नज़रिया रखना चाहिए, कब खरीदारी करनी चाहिए, ये आपको बताया जाएगा। लेकिन अब बात करते हैं आपके पसंदीदा सेगमेंट वीआईपी स्टॉक्स की। आदित्य, अक्षय, थोड़ा समय कम है तो जल्दी से सबसे पहले आदित्य आप बताइए आपके कौन से वीआईपी स्टॉक्स होंगे, फिर अक्षय बताएंगे।
देखिए मैं तीन स्टॉक लेके आया हूँ दर्शकों के लिए।
एक टेक्नोलॉजी से है, एक स्टार्टअप स्टॉक है और एक एनबीसीसी मैंने एक चुना है कंस्ट्रक्शन से, फाइनेंसिंग से। तो एनबीसीसी को बाय किया जा सकता है 47 में, 42 का रहेगा स्टॉप लॉस और 55 से 60 का रहेगा टारगेट। दूसरा स्टॉक टेक्नोलॉजी साइंड, उसे 1563 में बाय किया जा सकता है, 1440 का रहेगा स्टॉप लॉस और 1750 से 1900 का रहेगा टारगेट। और तीसरा स्टॉक इंडिया मार्ट, जिसे 3115 में बाय किया जा सकता है, 2855 का रहेगा स्टॉप लॉस और 3490 और 3700 का रहेगा टारगेट।
तो इंडिया मार्ट खरीदारी कीजिए, थ्री फोर नाइन जीरो का टारगेट होगा, इसमें मजबूती देखने को मिल सकती है। इसके अलावा एनबीसीसी और सैंट भी दो शेयर हैं जो आदित्य को पसंद है। अक्षय, आपकी तरफ से कौन सा वीआईपी शेयर होगा?
तो मेरे जो दो स्टॉक है, पहला है फार्मा क्षेत्र से ग्लेनमार्क फार्मा। इसने एक inverse head and shoulder breakout करा है जो एक बहुत ही पोजिशनल टारगेट, बड़े टारगेट 1200 तक हमें दिखाई दे रहे हैं इसमें। तो आप करंट रेट से 790 तक आप इसमें बाइंग कर सकते हैं with a target of 900 to 930 with a stop loss of 730। दूसरा जो शेयर है वो, वो रहेगा वोल्टास। वोल्टास में बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग प्राइस मूव ये हफ्ते हमें देखने को मिला था। ये स्टॉक ने एक बेस बनाया हुआ है 750 में, जहां पे बहुत स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम सपोर्ट भी है। तो एक पॉसिबल डबल बॉटम का फॉर्मेशन देख रहे हैं, जहां पे आपको डबल बॉटम कंप्लीट होगा 930 के स्तर पे, जो हमारा टारगेट एरिया भी बनेगा। तो आप इसे करंट रेट से लेके 810 तक आप बाय कर सकते हैं। दो से तीन महीने के हिसाब से आप देखें तो आपका ऊपर में 900 से 925 के लेवल मिलेंगे और एक स्टॉप लॉस के स्तर हिसाब से आप 775 का स्टॉप ये ट्रेड में आप बना के चल सकते हैं।
तो वोल्टास और ग्लेनमार्क फार्मा दो शेयर इनके तरफ से खरीदारी करने की तरफ से अक्षय की तरफ से जहां मजबूती देखने को मिल सकती है। आदित्य ने एनबीसीसी और सैंड की बात की है। अगर आपने टारगेट स्टॉप लॉस नोट नहीं किया है तो तरीका आसान है, et now Swadesh के ट्विटर हैंडल को जाइए, वहाँ फॉलो कीजिए, वहाँ आप टारगेट स्टॉप लॉस वापस से देख सकते हैं, पूरे शो को भी देख सकते हैं, यूट्यूब पे भी जाके आप पूरा शो देख सकते हैं। अक्षय और आदित्य, आपका शुक्रिया et now Swadesh को समय देने के लिए, हमारे दर्शकों को और खुद मेरी भी अगले हफ्ते की तैयारी कराने के लिए। अगले हफ्ते की तैयारी में आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।